नमस्कार, मैं मयूरी और मैं आपके लिए बना रही हूँ paneer kali mirch. वाइट ग्रेवी में पका हुआ paneer, क्रश्ड पेपरकॉर्न का फ्लेवर, वाह, उंगलियां चाटते रह जाएंगे। बनाने से पहले देखते हैं Ingredients. 400 ग्राम paneer, 1 कप फेंटा हुआ दही, आधा कप coriander leaves बारीक कटा हुआ, पुदीने के पत्ते, mint leaves बारीक कटे हुए, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा, 2 या 3 तेज पत्ते, 2 से 3 हरी इलायची, 2 से 3 लौंग, 1 चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, 2 चम्मच coriander powder, 2 से 3 टेबलस्पून butter, नमक जायके के अनुसार, 2 कप पानी, 1 टेबलस्पून कूटी हुई काली मिर्च, 2 tablespoon fresh cream. Paste बनाने के लिए हमें चाहिए 3 अनियन बारीक कटे हुए, garlic pods, 1 inch अदरक का टुकड़ा, 2 हरी मिर्च। पहले हमने एक पेस्ट तैयार करना है। 3 अनियंस जिसे काट कर हल्का सा गोल्डन फ्राई कर लें, 3 गार्लिक के पॉट्स लें, एक छोटा अदरक का टुकड़ा लें, 2 या 3 ग्रीन चिलीज़ लें। इन सबको एक मिक्सी में ब्लेंड कर लें। ये सारे Ingredients मिक्स करके हमने ये मसाला तैयार किया है। इसमें 2 से 3 टेबलस्पून butter डालेंगे। butter मेल्ट होने दें। अब इसमें साबुत मसाले, ये स्पाइसेस जो हैं, cinnamon, cloves, cardamom और bay leaves डालकर फ्राई करें। अब इसमें हमने जो ये पेस्ट ऑलरेडी ब्लेंड किया हुआ है वो मिक्स करेंगे। धीमी आंच पर 1 से 2 मिनट के लिए पकने दें। अब इसमें बीटन yoghurt डालेंगे, 2 tablespoon coriander powder, 1 teaspoon cumin powder, जायके जितना Salt और धीमी आंच पर और थोड़ा पकने दें करीब 2 मिनट। अब इसमें 2 कप पानी डालेंगे। एक बार और बॉईल करने के लिए रख देंगे 2 मिनट जितना। हमारा ग्रेवी बॉईल हो चुका है। अब इसमें कटा हुआ paneer डालेंगे, थोड़ा सा मिंट और coriander leaves डालेंगे, ये दोनों मिक्स किए हुए हैं इसमें। अब इसमें डालेंगे पिसी हुई काली मिर्च 1 टेबलस्पून जितनी। अब लास्टली इसमें थोड़ा सा फ्रेश क्रीम डालेंगे, थोड़ा सा 1 टीस्पून जितना गरम मसाला डालेंगे। अब इसे धीमी आंच पर पकने दें करीब 15 मिनट। आप इसे सर्व करने के टाइम पर ही पैन में से बाहर निकालें। ये हो गया हमारा paneer kali mirch तैयार।